Topic is migration of animals, big cats and crocodiles attacking scenes in Serengeti migration. यहाँ पर जो है वो आप uh, ऐसे डिफरेंट सीन्स देख सकते हैं जो हमें टीवी पर देखने को मिलते हैं और दर हकीकत यही इस इकोसिस्टम का हिस्सा है कि इसमें जो Big Cats हैं, Big Cats में जिसमें लेपर्ड्स आ जाते हैं, टाइगर्स आ जाते हैं, लॉयंस आ जाते हैं, हाइनाज आ जाते हैं। तो जो है हाइनाज तो कैट्स में नहीं आते हैं, लेकिन ये जो Big Cats हैं जिसमें लॉयन, टाइगर, लेपर्ड्स जो है ये जो है वो इन वाइल्ड एनिमल्स को जो है वो खाने की कोशिश करते हैं, उसको शिकार करते हैं। तो यहाँ पे आप सीन देख सकते हैं। इस पहले जो पिक्चर है उसके अंदर आप देख सकते हैं एक ओपन जो है वो सफारी विज़िट जो है वो किया जा रहा है। इन जानवरों के दरमियान से जो लोग हैं वो उनको जो है डॉक्यूमेंट करते हुए उनके करीब से पिक्चर्स लेते हुए गुजर रहे हैं। ये दूसरे जो सीन है इसके अंदर ग्रुमोटी जो रिवर था उन्होंने उसको कैसे क्रॉस करना है इस वाइल्ड बीस्ट ने, तो ये वहाँ से छलांगें लगा लगा के इसको जो है वो क्रॉस करता है। इस जो है वो वाइल्ड बीस्ट का सबसे इम्पॉर्टेंट जो प्रीडेटर है वो स्पॉटेड हाइना है। तो स्पॉटेड हाइना जो है वो जिस वक्त वो सदर्न प्लेन्स के अंदर जो है वो पाए जाते हैं, वहाँ पे वो शिकार आंख लगा के बैठा होता है कि कब जो है वो उनको छोटे बेबीज़ नज़र आए, वो कमज़ोर होंगे बाकियों से, लिहाजा उसको जो है वो आ, खा सके। तो चूँकि इकोसिस्टम जो है उसमें आ, हर जानवर को जो है उसका एक रूल है कि एक जानवर ने जिसको खाया है उसको कोई दूसरा जानवर ज़रूर खाएगा। तो ये वाइल्ड बीस्ट जो थे इन्होंने घास को खाया था, तो अब वाइल्ड बीस्ट ने भी किसी की खुराक बननी है तो वो हाइनास जो है वो होंगे। अब जो है नेक्स्ट पिक्चर के अंदर आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं, ये थोड़ा सा जो है वो जैसे ही वो नॉर्दर्न साइड में वेस्टर्न कॉरिडोर की तरफ जाते हैं वहाँ पे ये सीन इस तरह से नज़र आता है कि ये थोड़ी ऊंचाई वाली जगह जैसे टीला सा कह लें वो है, घास वाली जगह है, रिवर भी है, ये पानी भी पी रहे हैं, लेकिन साथ में ये जो लेपर्ड है इसको जो इसका जो पैटर्न है इसके ऊपर स्पॉट्स का, उसको देख के जो है वो पता चलता है ये जो है वो लेपर्ड है। तो लेपर्ड बहुत देर से जो है वो अपने शिकार के ऊपर जो है वो नज़रें जमा कर बैठा होता है और बहुत स्लोली सॉफ्टली उसके करीब जाता है और फिर उसके ऊपर जो है वो हमला करता है। फिर इस नेक्स्ट जो है वो पिक्चर के अंदर आप देख सकते हैं बहुत सारे जो हैं ये इसमें जो लॉयंस हैं, बेसिकली जो लॉयंस की एक चीज़ है हमारे जहन में अमूमन ये होता है शेर बहुत बड़ा शिकार करता है, लेकिन नेचर के अंदर जो रूल है उसमें जो लॉयनेस है यानी शेरनी है वो शिकार करती है और बहुत कम ऐसा होता है कि शेर शिकार के लिए जाए। तो उनको जब अपना कोई शिकार मिल जाता है तो उसको टारगेट कर लेते हैं, उसके बाद जो है वो पूरे का पूरा जो है वो शेरों का कबीला और शेरियों का कबीला अपने बच्चों के लिए, अपने जो है वो उस डेज़ की सर्वाइवल के लिए उसको बाय ऑल मीन्स घेर घार के जो है गिराने की कोशिश करता है ताकि वो उनका फूड बने। लेकिन क्या जो जिस जानवर पे वो हमला करेंगे क्या वो सिर्फ शेर ही खाएंगे? नहीं, वहाँ बहुत सारे और एनिमल्स भी जो हैं वो पाए जाते हैं, वहाँ पे हाइनास भी पाए जाते हैं जो उनका बचा खुचा शिकार जो है ले जाएंगे। वहाँ पे वुल्चर्स जो हैं गिद्ध पाए जाते हैं, क्योंकि शेर उनकी हड्डियाँ और बहुत सारी गंद चीज़ जो है वो नहीं खाएगा, तो जो वुल्चर्स हैं वो स्केवेंजर्स होते हैं, वो डेड जो मटेरियल है उसको खाते हैं। तो इस तरह जो वुल्चर्स हैं वो भी वहाँ पे उसी इकोसिस्टम का पार्ट होंगे, उनको भी खुराक जो है वो मिल जाएगी, वो खुराक उनके लिए भी ज़रूरी होगी। वुल्चर्स ने वहाँ पे दरख्तों के ऊपर ये यहाँ पे करके जो है बड़े बड़े दरख्तों में कहीं घोंसले बना रखे हैं, वही उनका ब्रीडिंग सीज़न होगा, जो खुराक मिलेगी वो जाके अपने नेस्लिंग्स को भी देंगे। इस तरह जो है वो एक जो जानवर का शिकार है वो कईयों के लिए खुराक का बायस बनेगा। इकोसिस्टम के अंदर एनर्जी फ्लो भी हो रहा है, फूड चेन भी नज़र आ रही है और सर्वाइवल ऑफ डिफरेंट स्पीशीज़ जो है वो भी नज़र आ रही है। नेचर बैलेंस के साथ काम करती है और एनर्जी फ्लो का जो एक चार्ट है वो ख़ुद ब खुद जो है वो ऑटोमेटिकली रन होता रहता है without the interruption of human beings. अब इस पिक्चर के अंदर, पहली पिक्चर के अंदर आप देखते हैं कि वाइल्ड बीस्ट जो है वो समहाउ इन लेपर्ड्स ने उसके ऊपर अटैक कर लिए। ये कमज़ोर भी हो सकता है, ये ओल्ड एज का भी हो सकता है और उसका शिकार बन गया है। अमूमन वाइल्ड बीस्ट जो होते हैं जो अपने साथी को जो है शिकार होने से बचाते हैं, वो इतनी ताकत रखते हैं कि इन लेपर्ड्स को मार भगाएं। लेकिन बहरहाल कुदरत का भी एक निज़ाम है कि उसने इन जो है लेपर्ड्स को भी जो है वो मौका देना है कि वो कोई खुराक हासिल कर सके। लिहाजा यहाँ वाइल्ड बीस्ट जो है वो अपनी उस माइग्रेशन के दौरान जो है वो इसकी खुराक बन रहे हैं। और इतने जो वाइल्ड बीस्ट हैं वो मरते भी हैं उस रिवर को क्रॉस करते हुए, शिकार भी बनते हैं। इवन देन उनकी जो तादाद है वो लाखों के हिसाब से जो माइग्रेशन है उसमें कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं डालती। यहाँ ये गुरुमुती रिवर के अंदर जो है वो क्रोकोडाइल इंतज़ार कर रहा था इस वाइल्ड बीस्ट का कि कब आएगा और कब मैं उसको खाऊंगा। ये जो है वो है आपको नज़र आ रहा है। क्रोकोडाइल और एलिगेटर के अंदर एक छोटा सा फ़र्क हम चलते चलते आपसे बताएं। ये ज़रा इसके जो है वो मुंह और ये स्नाउट वाला हिस्सा जो है क्रोकोडाइल का ये देखा जाए। ये जो स्नाउट होता है क्रोकोडाइल का हमेशा ये थोड़ा सा जो है वो ऐसे पॉइंटेड सारा, यानी कि आगे से थोड़ा ऐसे पॉइंटेड सा होता है, लेकिन जो एलिगेटर होता है उसका हमेशा यूं करके ब्रॉड जो है वो होता है मुंह। तो ये जो है अफ्रीका के अंदर क्रोकोडाइल पाए जाते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इस क्रोकोडाइल को क्रोकोडाइल को बिला आखिर अपना जो शिकार है पसंदीदा ज़ेबरा वो मिल गया है उस ग्रुमुती रिवर के अंदर। ये क्रोकोडाइल का जो है वो शेप है स्नाउट की, जो शेप ऑफ स्नाउट से हम क्रोकोडाइल और एलिगेटर का फ़र्क मालूम कर सकते हैं। तो इसको शिकार मिल गया, वो उसने खाना है और जो बाकी बच जाएगा वो जो इस जो है वो पानी के अंदर बहुत सारी कार्निवोर फिशेस वगैरह होंगी, बहुत सारे और जो नीचे एक्वेटिक लाइफ होगी जो कि इसके जो है गोश्त के टुकड़ों पे, हड्डियों पे गुजारा करेगी। इस तरह सिर्फ इसी का शिकार नहीं होगा बल्कि वो बहुत सारे और जो है एक्वेटिक एनिमल्स के लिए सोर्स ऑफ फूड होगा। इस ग्रुमुती रिवर में और दूसरे रिवर्स जो हैं उसमें आप इन बड़े बड़े हिप्पोपोटामस को देख सकते हैं लड़ाई करते हुए। इतना बड़ा सारा उन्होंने मुंह खोला हुआ है। बेसिकली ये दो मेल्स जो हैं वो अपनी टेरिटरी के लिए जो है यहाँ कम्पीट कर रहे हैं to to whom will mate with a female. तो इसकी जो लड़ाई है देखने में बड़ी खौफनाक सी नज़र आती है, बाज़ औक़ात ये ज़ख्मी भी हो जाते हैं। तो बहुत खूबसूरत चीज़ें।
और बहुत खूबसूरत बड़े बड़े मैमल्स जो कि दुनिया में हमारे पास सिर्फ अफ्रीकन रीजन के अंदर रह गए हैं वो हमें नज़र आते हैं। उनके बिहेवियर्स हम देख सकते हैं, उनका रहन सहन हम देख सकते हैं, उनकी जो आगे नस्लें हैं वो उस वो बढ़ रही हैं, कम हो रही हैं, उनको कोई थ्रेट है, उनका जो नंबर है वो कम हो रहा है। ये सब चीज़ें जो हैं वो हम तभी देखेंगे जब हम इन तमाम चीज़ों को जो है वो स्टडी करेंगे, इस माइग्रेशन को स्टडी करेंगे, उसका रूट स्टडी करेंगे, उसके रूट के ऊपर कहाँ पे क्या चीज़ जो है वो पाई जाती है, किस ख़ास हिस्से में, किस हैबिटेट के अंदर किस किस्म के एनिमल्स पाए जाते हैं, वो उनसे बच के कैसे निकलते हैं, कहाँ सर्वाइवल जो है उनका ज़्यादा होता है। तो ये जो Serengeti माइग्रेशन है one of the best natural phenomena है जो तंजानिया में जो है वो हमें देखने को मिलता है और बहुत सारे लोग इसको देखने के लिए आते हैं। It is one of the favourite जो है वो topic for the wild life wild lifers, कोई साइंटिस्ट हैं या फोटोग्राफ्स हैं, ताकि ये खूबसूरती जो है वो उसके बाद ही मंज़र आम के ऊपर जो है वो आती है।